वेलकम बाक इन अदर लेक्चर ओफ पॉलेटी फॉलेटिस अपडेट और इन लेक्चर की पीडियप्स के लिए आप हमें हमारे टेलेग्राम चैनल पर फॉलो कर सकते हैं और अनर वेबसाइट डैट इस www.rodias.com और अगर आप PGP Batch जोईन करना चाहते हैं या फिर आपकी कोई क्वेरी है तो आप इन नंबर्स पर कॉंटक्ट कर सकते हैं इन माइन मैप्स की वुक्स को परचेश करने के लिए आप फ्लिप कार्ड या फिर एमाज़ॉन पर चेक कर सकते हैं सो इसे पहले रहने प्रॉजिडेंट कई था और में काफी सदर ंगाइन्प क्या था हुआ हुआ स्व प्रीजिदेंट लिजा में कौर्प लेंगे वह इस ना करेंगे तो आजकिकर्व कंट्री सुछ फॉस्थ हाइस्ट ऑफिस है वह किसके पास है प्रजिडेन जया जाता है कैसे पॉइट किया जाता है वह को जो वाइस पिसेर्ट की एलेक्टट नहीं होती तेस्ट वह इनशिव हईोती है कैसे इस लेक्टरी हों लेक्टरेल कॉलेज अकॉलेज में कॉन-कॉन होता है बोथ elected and nominated member of the parliament और प्रेजिडेंट में कौन था सिर्फ elected members थे प्रेजिडेंट में बट यहां पे वाइस प्रेजिडेंट में नॉमिएट और इलेक्टेट दोनों ही पार्लेमेंट के members जो हैं वो electoral college में आएंगे और सेकेंड इसमें क्या होगा कि it does not include the member of state legislative assembly जो state legislative assembly के member हैं वो वाइस प्रेजिडेंट के appointment में include नहीं होंगे और इसकी जो voting होगी वो कैसे होगी proportional representation by mean of a single transferable vote और इस चीज़ को मैंने आपको प्रेजिडेंट के chapter में बढ़ाया समझायाता अच्छे से अगर आपको इसके बारे में नहीं पता तो पहले आप प्रेजिडेंट का पूरा इंडिया और इस पावर एक्स्टेंट वो तुदर एड्मिनिस्ट्रेशन बायर सेंटर अंडर स्टेट का है और उसकी जो पावर है सेंटर अंड स्टेट दोनों के लिए है वो दोनों की यद्मिनिस्टेशन को देख सकता है इसलिए उसकी एलेक्शन में स्टेट के मैंबर उनकी भी पार्टिसिपेशन जरूरी होती है बट जो वाइस प्रेजिजेटेंट है वो सिफ नॉर्मल फंक्शन करते हैं आर्ट विसाइड ओवर दा कॉंसल ऑफ स्टेट तो जिसके कारण उनकी एपॉइंट्मेंट में स्टेट लेजिजेशर की मैंबर की जो है स्टेट लेजिजेशर के मैंबर का होना जरूरी नहीं है कि सबसे पहले हम देखेंगे कि क्या क्या है यह तो सब्सक्राइब की सिमिलर ही चलती है कि वो सिटिजन होने चाहिए इंडिया के एस जो है उनकी अब थर्टी फाइब यर्ज होनी चाहिए और यहां पर क्या है के क्या है कि वाइस प्रेजिडेंड में कि वाइस प्रेजिडेंड होंगे वह क्या होने चाहिए फॉर एलेक्शन आज़ाम राज्याजबा नेक्स्टेश शुड नाट होल्ड एनी ओफैस ऑफ़ फर प्रॉफिट कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड करते नहीं होने चाहिए अगर है तो उनको अपनी वाइस प्रेजिडेंट के पत संभालने से पहले उसको छोड़ना पड़ेगा तो नेक्स्ट आती है ओत और अफर्मेशन इसमें क्या है वाइस प्रेजिडेंट का कौन सी ओत लेते हैं और पूरी इमानदारी से पूरी वफादारी से जो अपनी ड्यूटी है उनके आफिस के प्रतिवो उसको करेंगे जो ओत है वाइस प्रेजिडेंट को वो कौन दिलाता है प्रेजिडेंट दिलाते हैं अगर प्रेजिडेंट ना प्रेजिडेंट हो तो उनकी दोरह एपॉइंट किया गए कोई पर्सन किस कंडिशन पर वाइस प्रेजिडेंट के आफिस लिया जा सकता है कि जो वाइस प्रेजिडेंट है वो किसी भी मेंबर हाउस प्रेजिडेंट के मेंबर नहीं होने चाहिए अगर है तो उनको वो अपनी सीड जो है वो छोड़नी पड़ेगी तो नेक्स आता है शुड नॉट हैव एनी ओफिस ओफ प्रॉफिट कि वो किसी भी ओफिस ओफ प्रॉफिट में इन्वाल्व ना हो नेक्स आती है टर्म एंड वेकेंसी कितने टाइम के लिए रहेंगे और वेकेंसी कैसे होगी फर्स देखते हैं हम टर्म ओफ ओफिस में क्या आएगा कितने टाइम के लिए वाइस प्रेजिडेंट रह सकते हैं वो पांच साल के लिए अगर उनको रिजाइन करना है तो किसक को रिमूव करना होता तो आप राजय सभा या फिर लोग सभा दोनों में से किसी में भी resolution पास कर सकते थे बट यहां पे वाइस प्रेजिडेंट की removal सिर्फ राजय सभा में इसी start होगी और वो भी absolute majority से और जो लोग सभा है उसको सिर्फ उनके साथ agree ही करना होगा और इसमें भी सेंग वाइस प्रेजिडेंट को 14 दिन का notice दिया जाएगा और यहां पे भी constitution में कुछ भी ऐसा नहीं बता रखा कि किस basis पे वाइस प्रेजिडेंट को remove किया जा सकता है सो नेक्स आती है हमारी विकेंशी इन दो ऑफिस विकेंशी में क्या आएगा जैसे कि पांच साल का टैनियर खतम हो गया वाइस प्रेजिडेंट का तो उसके बाद जो ऑफिस अब वेकेंट हो जाएगा नेक्स अगर वह रिजाइन कर दे या फिर उनको वेकेंशी कर दिया जाए उनकी आफिस से या फिर उनकी डेथ हो जाए उस टाइम पर विकेंशी और ऐसे क्या वेकेंशी क्रियेंट हो सेलरी जो है वो फिक्स नहीं की गई है जो उनको सेलरी मिलती है वो एक्स ओफिशो चेयर्मेन ऑफ राज्यसभा की तौर पे मिलती है और जिस टाइम पे वो एज़ा प्रेजिडेंट काम करते हैं तो उस टाइम पे उनको जो सेलरी एंड अलाउंसेस मिलते हैं वो सारे सबसे पहले है ही आक्ट एज़ो न एक्स अफिशो चेर्मैन ऑफ राज्यासभा की जो वाईस-प्रेजिडेंट है वह आज़ी में काम करते हैं किसके राज्यासभा की और हिस पावर एड functions are similar to those of the speaker of a log sabha कि जो काम speaker of log sabha का होता है वही same power and functions जो है वो vice president के पास होते हैं और जो American vice president का system है उससे काफी हद तक similar है हमारे यहां के vice president का system जो American vice president है वो काम करते हैं as a chairman of the senate senate means upper house of the American legislature और यहां पर जो vice president है वो chairman होते है हमारे राजय सबागे और आजय सबाग भी इंडिया में अपर हाउस बोला जाता है next is he act as a president when a vacancy occur in the office of a president this time पर प्रेजिडेंट के office में vacancy create हो जाए तो वो उस टाइम पर आज़ा प्रेजिडेंट भी काम करते हैं किस टाइम पर vacancy create हो या तो जो प्रेजिडेंट थे वो resignation दे दे या फिर उनकी impeachment हो जाए या फिर उनकी death हो जाए और जो vice president हो गें वो कितने time तक as a president काम करेंगे for a six month और six month के अंदर अंदर उनको new president को न्यूक्त करना होगा वहां पर तो नेक्स्ट आता है वाई acting as a president or discharging the function of president the vice president does not perform the duty of the office of a chairman of राज्यासभा कि जैस time पे जो vice president है वो as a president काम कर रहे होंगे तो उस time पे वो as a chairman of राज्यासभा अपनी duties नहीं दे सकते हैं तो उस time पे जो deputy chairman होंगे राज्यासभा के वो as a chairman वहां पर काम करेंगे तो next आता है इंडिया and American vice president compared कि इंडिया and America के vice president में क्या फरक है जैसे आपने पहले देखा कि जो इंडिया का vice president office है वो based है American vice president के office पे बट इन पे कुछ differences भी है कौन सा difference है कि जो American vice president है अगर president की seat खाली है तो वो as time पे president बन जाएंगे और जितने time तक उनकी जो term है वो खतम नहीं होंगी वो तब तक vice president ही president रहेंगे बट हमारे यहां पर क्या है कि जो वाइस प्रेजिडेंट है वो सिर्फ six month के लिए ही ऐसा प्रेजिडेंट काम करते हैं जिस टाइम पर प्रेजिडेंट की seat खाली हो जाती है तो six month में के अंदर अंदर आपको new president को करना पड़ता है बट अमेरिका में ऐसा नहीं है अमेरिका में जो vice president है वो ही president बन जाते हैं और जितने time का tenure रहता है प्रेजिडेनल इस ऑफ प्रेजिडेनल सेलेक हो भिए yours. है हुर Oh second यहां पे हमारा व можешь प्रेजडेंटल का लाव पर कॉ्प्लीट होता है हिandelों आइ होप आपका उक्टस्य पसंदा रहे होंगे। सो मिलते हैं अपनी लेक्चर में नेक्स चेप्टर के साथ तेंक यू